hello friends तो आज साड़ी में से जो ब्लाउज निकलते हैं तो उनका कुछ नया आइडिया आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, ये प्लेन ब्लाउज का पीस है, नीचे की साइड भी ब्लाउज का ही पीस लगाया है और इसमें जो लैस निकलती है उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसको हमने रख लिया, वो भी आप लोगों के साथ आगे वीडियो में शेयर करेंगे। तो देखिए, काफ़ी लंबाई भी है और चौड़ाई भी सही है एकदम। तो चलिए इसको हमने अच्छे से तैयार कर लिया है और बीच में सिलाई भी लगा ली है और दो पट्टियाँ भी तैयार कर ली हैं। देखिए ये पट्टियाँ हैं और ये इसकी जिप है। तो कुछ अलग हटके आइडिया आप लोगों के साथ शेयर करेंगे तो आशा करते हैं ज़रूर ही पसंद आएगा। पसंद आने पर ही वीडियो को लाइक करें। इस तरह से हम जिप को अटैच करेंगे और इसमें ना अलग से पट्टी ज्वाइन करनी पड़ेंगी ना कुछ भी। तो ये एकदम बिल्कुल सादा सिंपल तरीके से हम बताएंगे, बहुत ही सुंदर आइडिया आप लोगों के लिए। चलिए तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने डबल फोल्ड कर लिया है, बीच में बिल्कुल निशान लगाएंगे, बीच से ही हम तनी का सेंटर निकालेंगे। तो यहाँ पर भी हमने निशान लगा लिया है और इधर भी निशान लगा लिया है, दोनों साइड निशान लगा लिए हैं। तो यहाँ पे चार इंच पर निशान लगाएंगे और बीच से यहाँ पर भी चार इंच पे निशान लगाएंगे, ऐसे ही करके दोनों साइड निशान लगा लेंगे। तो इधर भी हमने निशान लगा लिया, देखिए दोनों साइड हमारे निशान लग गए हैं बराबर एकदम। तो ये निशान लगाने से हमारी जो पट्टी होती है तनी, वो एकदम बराबर सेंटर पे रहती हैं, इधर उधर नहीं होती हैं। तो इसलिए हमारे लिए निशान लगाना बहुत ज़रूरी है पट्टी लगाने के लिए। तो यहाँ से सीधा कर लेंगे बिल्कुल। चलिए पहले जिप लगाते हैं, जिप लगाने के बाद पट्टी को अटैच करेंगे इसमें। तो हमने जिप लगा लिए, पहले सिंगल सिलाई लगाई थी, इसके ऊपर से हमने ये पट्टी रख के इसके ऊपर से एक और सिलाई लगाएंगे। पट्टी ऊपर से लगाने से जिप को अच्छे से अंदर बंद हो जाती है और इसमें जो रेशा उसा होते हैं वो नहीं निकलते हैं, तो जिससे हमें चैन खोलने में और कपड़े रखने में आसानी रहती है। बार बार खोलो, बार बार बंद करो तो इसमें धागे नहीं फंसते हैं। तो इसलिए ऊपर से हमने ये पट्टी लगा ली है। तो इसको हम अंदर पलट के और टॉप वाली सिलाई से बंद कर देंगे। तो हमारी जिप है बहुत अच्छे से अटैच हो गई है, अंदर पट्टी लगा के बिल्कुल रेशे उसे नहीं निकलना है। तो देखिए खोलने में आसानी रहती है और बिल्कुल रेशा भी धागा नहीं फंसता है इसमें। इस तरह से बीचा बीच से हम सेंटर निकाल लेंगे, जो नीचे की सिलाई है बिल्कुल बीच से इस तरह से रख के। तो यहाँ से हमने बीच में देखिए यहाँ से सेंटर निकाल लिया है। तो चार चार इंच पर हम निशान लगाएंगे, चार इंच पर ऊंचाई का और चार चार इंच का चौड़ाई का। तो ये हमारा एकदम बराबर चौकोर बॉक्स बन जाएगा। चारों कॉर्नर पर इसी तरह से हमें निशान लगा लेने हैं बराबर बराबर। तो देखिए हमारे निशान भी एकदम बराबर लग चुके हैं चारों कॉर्नर को अच्छे से।
और इन्हीं निशान पर हम कटिंग करेंगे बराबर बराबर से ही। तो ये होगी हमारी कटिंग। और ये चौक से बीच में निशान इसलिए लगा रहे हैं कि यहाँ तक ही हमें पट्टी अटैच करना है, नीचे तो जहाँ तक इच्छा हो वहाँ से लगा सकते हैं, ऊपर यहीं तक हमें रखना है पट्टी। तो चलिए अब लगाते हैं सिलाई इस पर, चलते हैं मशीन की तरफ। तो ये हमारी पट्टी देखिए इस तरह से रख के दिखाते हैं, यहाँ तक ही रखना है हमें सिर्फ। अब दिखाते हैं उल्टा करके। तो पहले यहाँ से सीधी सिलाई लगाएंगे दोनों साइड। तो देखिए हमने बंद कर लिया है दोनों साइड से, यहाँ पर भी सिलाई लगा ली है, यहाँ पर भी सिलाई लगा ली है। तो दोनों साइड बंद करने के बाद इस तरह से पकड़ेंगे कॉर्नर को बिल्कुल बराबर बराबर में और चारों कॉर्नर को हम बंद करेंगे। पहले सिंगल सिलाई लगाएंगे और इसके रेसे बिल्कुल ना निकलें तो इसके ऊपर से फिर हम एक पट्टी लेंगे, दो इंच चौड़ी पट्टी को अच्छे से इस पर सिलाई लगा के बंद कर देंगे। देखिए चारों कॉर्नर अच्छे से बंद हो गए हैं बिल्कुल। ये है उल्टी वाली साइड, काफ़ी फिनिशिंग है उल्टी वाली साइड भी। यहाँ से भी देखिए जिप की साइड कितनी अच्छी सी फिनिशिंग आई है। और यहाँ पर हमने पट्टी से इसको अच्छे से बंद कर दिया तो इसमें बिल्कुल रेसे भी नहीं निकल रहे हैं। देखिए बिल्कुल अच्छे से बहुत ही फिनिशिंग वाली सिलाई लगी है। तो चलिए इसको अब सीधा करके दिखाते हैं। तो इसे फटाफट से सीधा करके दिखाते हैं। तो ये है इसका फाइनल लुक। सीधा वाला कैसा लग रहा है, एकदम रेडीमेड जैसा, काफ़ी सुंदर बना है बिल्कुल फ्री में। तो ये हमारे ब्लाउज की जो पीस होते हैं साड़ी में से निकलते हैं उनको बिल्कुल बेकार ना समझें। इस तरह से बैग बनाएं, काफ़ी सुंदर लग रहे हैं बिल्कुल फ्री में और बहुत ही प्यारा बना है। अपने आप बनाओ, जिन्हें सिलाई आती है वो तो अच्छे से मन चाहे बैग बना सकते हैं। तो कैसा लगा एक बार ज़रूर बताना। मिलेंगे इसी तरह से एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, have a nice day.